आज इत्तर पुर्व में सातों राजियों में अवरी सरकारे हैं यंडिये की बीज पीलेट यंडिये की वहां पर सरकारे हैं कई दसकों बाद देश में सबसे जारा लोग सभाज जीतने वाली पार्टी आज ये भारती यंता पार्टी बन गई है एक के बाद दूसरे चुनाओं में हमारा जनाहदार बढ़ता ही गया और पार्टी डेश के उन्न हिस्तों पे पहली जहां इसके पहले उसका कोई नाम लेने वाला भी नहीं था बित्रों मैं मानता हूं कि महात्मा गांधी के बाद इस डेश के जन मानस की मनोदसा समझने वाला इस डेश के जन मानस की मनोदसा को बूजने वाला यह कोई इकलोता नेता है उसका नाम है त्री नरेंद्र मोदी यह कहने में भी जेरंचमात्र तंकोच नहीं है इसलिए वे जन्ता से सीधे जुड़ते हैं वे जन्ता को समझते हैं और जन्ता उन पर भरोशा कर लिए देश की नब्ज को भलीभात समझना ही उनकी संगत्निक कौशल की यह आत्मा है और मित्रों उनकी इस बेजोड उपलब्द के कारण क्या थे कैसे मोदी जीने जन्धावनाओं को समझने का विज्ञान विच्छित किया पार्टी के विस्तार के लिए उनके प्रियोग क्या थे और विस्तार के परंपरागत तरीकों में उन्होंने क क्या बदलाओ किये आर्पिटेक्ट अब ड्यू बीजेपी हाउ नरंद्र बोदी ट्रांसफार्ण पार्टी इस किताब से इन रहस्यों से परदा उठी जाता है उदाहां के साथ तथ रखे गए हैं इस पुस्तक में किताब के मताविक मोदी जी ने संग्रखन को ब्यापक और विराद बनाने के लिए तीन तरीके अपनाए है एक परंपरागत परशारकों और कारकरताओं के साथ और दूसरा अस्थानी महत्तपों लोग जो पार्टी के बाहर थे पर जिनका उनके इलाके पर अपना प्रभाव था और तीसरा एक बार जो उनके साथ संबाद में आ जाते उन्हें वह अपने विशार और कारकर्मों से प्रभावित करते